बारा मुला मुटभेड में एक आतंकी डेर कंडी के जंगलों में भी जारी है तलासी अभियान जमू कस्मीर के बारा मुला में सुरक्षा बलों और आतंकियों की वीचल रही मुटभेड में एक देसत गर्द मारा गया है कस्मीर जोन की पुलिस की जानकारी के अनुसार कुछ और कातंकियों की छेपे होनी की आशंका है इसलिए तलासी अभिहान जारी है दूसी तरफ राजवरी के कंडी जंगलों में मुटवेड जारी है पी आरो डिफेंस जमू ने बताया कि अभी सुरक्षावलों का मुटवेड अभिहान चल रहा है और आतंकियों से संपर्ख हो गया है सूतरों के अनुसार जंगली इलाका इतना घना है कि वहाँ पर ड्रोन की मदद से भी कुछ देख पाना संभव नहीं राज़ोरी पुँच जिले में जब आतंक वाद चरम पर था तो आतंकी केश्री हिल और आसपास के घने जनली इलाकों वह प्राकरतिक गुफाओं में पना लेते थे उसी तरज परफिड से आतंकी वारदातों को अंचाम दे रही है पी ए एफ एफ ने फिर ली जिम्मेदारी आतंकी संगठन प्यूपल्स एंटी फासेस्ट फ्रेंट ने राज़ोरी में पांच जवानों की शादत की जिम्मेदारी लिए फ्रेंट ने टेलीग्राम पर लिखा कि वे जैसा चाते थे ठीक उनकी उमीदों के मताबिक हुआ घात लगा कर IED को रिमोर्ट से विस्वोड किया ये भी लिखा कि कितना आसान है घात छेतर में उकसा कर बलाना कितना असान है सेना की हर अरकत का पता लगाना हमने जंगलों को बहुत ही अच्छे से अपने लिए तैयार किया है सेने जवानों की शहादत पर सियासी नीताओं ने जताया दुख राज़ारी में पार्च सेने जवानों की शाहदत पर राजनीतिक नीताउनों गहरा दुख जिता है नेशनल कॉन्फरेंस के उपाद्वेक्ष एवं पूर मुक्ह मंतरी उमर अब्दुल्ला ने कहा कि आतंकवाद की जितनी भी निंदा की जाए कम है उनने सोक संत्रप्त परिवारों के प्रती हारदिक सम्वेदना भी प्रकट की है पीडीपी की अद्दैक्ष एवं पूर मुक्ह मंतरी महबुवा मुफ्ती ने कहा कि आतंक्यों की कायरता पूर्ण हरकत है अपनी पार्टी के अद्दैक्ष अल्ता बुखारी ने भी रास्ट की सुरक्षा के लिए बल्दान देने वाले सैने जवानों को रस्रद्धांजली अर्पित करते कहा कि रास्ट उन्हें हमेशा याद रखेगा कश्मी जोन की पुलिस की जानकारी के अनुसार 12 मुला के करहामा कुझर इलाके में मुठवेड हुई है कुझर इलाके में मुठवेड हुई है पुलिस और सुरक्षा बल मोर्चे पर है एक आतंकी मारा गया है